C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है। सफ़ा नंबर पचास, Sabaq सात, नज़्म Kahna Badon ka Mano, नज़्म निगार अल्ताफ़ हुसैन हाली। माँ बाप का अजीज़ो माना न जिसने कहना, दुश्वार है जहाँ में इज़्ज़त से उसका रहना। डर है पड़े ना सदमा ज़िल्लत का उसको सहना। चाहो अगर बड़ाई कहना बड़ों का मानो। तुमको खबर नहीं कुछ अपने बुरे भले की, जितनी है उम्र छोटी उतनी है अक्ल छोटी। है बेहतरी उसी में जो है बड़ों की मर्जी, चाहो अगर बड़ाई कहना बड़ों का मानो। सफ़ा नंबर इक्यावन। है कोई दिन में प्यारो वो वक्त आने वाला, दुनिया की मुश्किलों से तुमको पड़ेगा पाला। मानेगा जो बड़ों को जीतेगा वो ही पाला। चाहो अगर बड़ाई कहना बड़ों का मानो। अल्ताफ़ हुसैन हाली। सफ़ा नंबर बावन। मश्क, अल्फाज और मानी।
दुश्वार, ज़िल्लत,
मुश्किल, बेइज्जती, रुसवाई, बदनामी।
सदमा।
दुख। गौर कीजिए,
माँ बाप हमेशा अपने बच्चों की बेहतरी चाहते हैं। जो बच्चे बड़ों का कहना नहीं मानते वो नुकसान उठाते हैं। इस नज्म में शायर ने बच्चों के लिए यही पैगाम दिया है।
सोचिए, बताइए और लिखिए।
एक, बड़ों का कहना न मानने का क्या नतीजा होता है?
दो, छोटी उम्र में हमें किस चीज़ की खबर नहीं होती।
तीन, जब जिंदगी में मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा तो क्या चीज काम आएगी?
चार, है बेहतरी उसी में जो है बड़ों की मर्जी का क्या मतलब है? इन लफ्ज़ों से जुमले बनाइए।
वक्त, अक्ल, दुश्वार, सदमा।
सफ़ा नंबर तिरपन। इन लफ्ज़ों से मिसरों को पूरा कीजिए।
बड़ाई, अक्ल, इज्जत, बड़ों, मुश्किलों। दुश्वार है जहां में खाली जगह से उसका रहना।
है बेहतरी उसी में जो है खाली जगह की मर्जी।
जितनी है उम्र छोटी उतनी है खाली जगह छोटी।
दुनिया की खाली जगह से तुमको पड़ेगा पाला।
चाहो अगर खाली जगह कहना बड़ों का मानो।
दिए हुए खानों में वाहिद की जमा और जमा के वाहिद लिखिए।
वाहिद के खानों में अल्फाज हैं अज़ीज़, ज़िल्लत, बड़ा, मुश्किल और जमा के खानों में
दुश्वारियाँ, सदमों, खबरों, अक्लों।
इस नज़्म में जो ख़ास पैगाम है उसे अपने लफ्ज़ों में लिखिए। इस नज़्म को ज़ुबानी याद कीजिए। इसी के साथ ये Sabaq यहीं पर ख़त्म हुआ। समय रिकॉर्डिस्ट बटीलैंग लिंगदोह, समय फनकार परवेज़ गौहर और शिमाइला परवेज़। एडिटिंग हिदायतकार और तख्लीककार विमलेश चौधरी। पेश करदा C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.